नमस्कार, अपने दैनिक जीवन में हम विविद प्रकार की 2D और 3D आकृतियां देखते हैं 2D आकृतियां उन आकृतियों में शामिल होती हैं जिनके आयामों के रूप में केवल लंबाई और चौडाई होती है जबकि 3D वे आकृतियां होती हैं जिनके आयामों के रूप में लंबाई चौडाई के अलावा इसके तीसरे आयाम के रूप में उच्चाई या गहराई भी होती है आज हम देखेंगे कि किस तरह मेरे पास मौझूद 3D नेट का प्रियोग 2D और 3D से संबंधित विभिन अवधारनां को सिखाने के लिए किया जाता है इस गतिविधी का उदेश्य है ठोस आकृतियों को जानना और वास्तविक जीवन से उनकी तुलना करना उनकी विशेष्टाओं की सहच समझ विक्सित करना ठोस आकृतियों की सतह, किनारे और शीर्ष जैसे गुणों को समझना इसके अलावा अकृतियों के अलग-अलग नेट बनाकर तारकिक शम्ता का विकास करना किट में खुल 14 थ्रीदी पेपर नेट हैं इनसे 7 थ्रीदी अकृतियां बनेगी जिन में घन, घनाम, बेलन, शंकू, वर्गिय पिरामिड, त्रिकोनिय पिरामिड और त्रिकोनिय प्रिज्म प्रतेक दोदो के सेट में मौझूद हैं गते विधी की शुरुआत विद्यार्थियों के दैनिक जीवन से उदाहरन लिते हुए करें जैसे हम सभी पासे द्वारा विभिन खेल जैसे सापसीधी, लुडो, आदे खेलते हैं पासे पर एक से छे तक बिंदू बने होते हैं मेरे पास मौझूद यह एक घन, लुडो के पासे के आकार का है, जिसकी छे सतय है अगर हम इस घन को खोल कर देखें, तो यह कुछ ऐसा दिखेगा आपको यहां कुछ रिखाएं दिखेंगी इन्हें घन का किनारा कहते हैं, जहां से आप मोड कर वापेस घन बना सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह किनारे एक बिंदू पर आकर मिलते हैं, इसे कोना या शीर्ष कहते हैं आईए मेरे साथ इस घन के सतय हैं, किनारे और शीर्ष गिनते हैं यहां सत्यष की कुल संख्या एक, दो, तीन, चार, पांच, और शे हैं और किनारों की कुल संख्या एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा यानी बारा हैं यहां कोनों की कुल संख्या एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ यानि की आठ है आईए अब एक अन्य वस्तू लेते हैं जैसे की यह रबड क्या पासे और इस रबड की सतह में कोई अंतर होता है? पासे यानि घन में सभी सतहों का आकार वर्ग जैसा होता है जबकी रबड की सभी सतह आयताकार हैं ऐसे वस्तू के आकार को हम घनाब कहते हैं इसके लिए हम रबड जैसी दिखने वाली इस आकरिती को लेंगे इसे घनाब कहते हैं चलिए अब घनाब के सतह, किनारे और शीर्ष की जांच करें और मेरे साथ इस तालिका को भरें यहां भी 6 सतह, 12 किनारे और 8 शीर्ष हैं और हम यह भी देख सकते हैं कि घन की तरह इसमें सभी सतह वर्गिय नहीं है हम घनाब को किताब और श्यामपट के रूप में भी देख सकते हैं गते विदी को आगे बढ़ाते हुए कित में मौझूद अन्या आकरितियों को दिखा कर पूछें कि वे किस वस्तु जैसे प्रतीत होती हैं जैसे कि यह आकरिती हम रोटी बनाने वाले बेलन, सिलिंडर, पैंसिल आदी में देखते हैं इस आकरिती को बेलन कहते हैं यदि हम इसे खोल कर देखें तो यह ऐसे प्रतीत होती है इसमें हम देख सकते हैं कि यह दो वृत और एक आयत से मिलकर बनी है यह आयत गोला का रूप से मुड़ा हुआ है और यह दो वृत इसको उपर और नीचे से ढखते हैं चलिए अब एक दूसरी आकृती को लेते हैं इसका नाम शंकू है हम सब ही ने कभी ना कभी बर्थरे कैप का इस्तिमाल तो जरूर किया होगा वह भी शंकू आकृती के जैसा ही होता है या फिर आइसक्रीम कौन में भी हम इसे आकृती को देख सकते हैं जैसा कि हम देख सकते हैं कि यह आकृती वृत के त्रिज्यखंड और एक वृत से मिलकर बनी है यह त्रिज्यखंड गोला का रूप से मुडा हुआ है और वृत इसको उपर से ढगता है अब इसी प्रकार यदि हम इस त्रिकोनिय और इस वर्गिया पिरामिड को लें तो देखेंगे कि त्रिकोनिया पिरामिड चार त्रिभुजों से मिलकर बना है जबकि वर्गिया पिरामिड चार त्रिभुज और एक वर्ग से मिलकर बना है इस आक्रिती को प्रिजम कहते हैं यह तीन आयत और दो त्रिबुजों से मिलकर बना है इन आक्रितियों को विद्यार्थियों के दैनिक जीवन की वस्तुएं से जोड़ते हुए इनकी सतह, किनारे, शीर्ष के बारे में चर्चा करें और दी गई तालिका को पूरा करें पूछें कि अगर इन ठोस आक्रितियों को दूसरी तरफ से खुला जाता तो खुलने पर चित्र कैसा बनता अब आपकी बारी आप भी अन्या आक्रितियों के नए-नए 2D Nets बनाए इस तरह हम 3D Paper Nets के माध्यम से 2D और 3D अक्रितियां और उनके संबंध के बारे में सिखा सकते हैं सीखते रहें, सिखाते रहें, धन्यवाद